हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 18 सितंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 18 सितंबर 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाले सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और डिटेल्स के साथ क्विज मिलेगी आपको हमारे एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर, तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? तो ये दिवस दोस्तों मनाया गया 17 सितंबर को। प्रत्येक वर्ष 17 सितंबर को मनाया जाता है world पेशेंट सेफ्टी डे, 17 सितंबर को। अब देखिए, पेशेंट सेफ्टी डे यानी कि जो पेशेंट होते हैं, जो रोगी होते हैं, उनकी सेफ्टी को लेकर के ये दिवस मनाया जाता है। हॉस्पिटल्स हो या फिर घर पर भी अगर वो पेशेंट है तो उसकी सेफ्टी कैसे रखी जाए, इसके बारे में लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम रखी गई है safe maternal and newborn care, यानी सुरक्षित मातृत्व एवं नवजात देखभाल। यानी इस बार का दिवस इस पर फोकस्ड है कि खास करके जो गर्भवती महिलाएं होती हैं, जब वो माँ बनती हैं तो उनकी कैसे देखभाल की जाए और जो नवजात शिशु होते हैं उनकी कैसे देखभाल की जाए। तो ये दिवस मनाया जाना शुरू हुआ था दोस्तों 2019 से। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने वन ग्राम पंचायत वन डीजी पे सखी का शुभारंभ किया? तो अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी ने ये शुरू किया है वन ग्राम पंचायत वन डीजी पे सखी योजना। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, इन्होंने ये योजना शुरू की है दोस्तों। इसके तहत होगा क्या कि जो स्वयं सहायता समूह होते हैं, जो सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स होते हैं, उनको दोस्तों एक प्रकार से एक सहायता दी जाएगी, वित्तीय सहायता यानी फाइनेंशियली हेल्प की जाएगी। ठीक है, एक ग्राम पंचायत एक डीजीपी सखी, यानी एक ग्राम पंचायत से एक डीजीपी सखी जो होगी, यानी एक स्वयं सहायता समूह चुना जाएगा और उनको बड़े अमाउंट में वित्तीय सहायता की जाएगी। डीजीपी योजना दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही मनोज सिन्हा जी ने लॉन्च की थी, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। तो डीजीपी योजना इसके तहत वही होता था कि जो स्वयं सहायता समूह होते थे, जो सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स होते थे, उनकी फाइनेंशियली हेल्प की जाती थी। तो जम्मू कश्मीर के द्वारा जम्मू और कश्मीर उद्यमिता विकास संस्थान पंपोर के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। क्लियर। अब जम्मू कश्मीर आया है तो पिछले दिनों में जम्मू कश्मीर क्यों क्यों रहा था चर्चे में, इसका कर लेते हैं रिवीजन।
जम्मू कश्मीर में दोस्तों अभी बंगस आवाम मेला आयोजित हुआ था। जम्मू कश्मीर में वहां के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी ने प्रूफ ऐप लॉन्च किया था। कौन सा प्रूफ ऐप लॉन्च किया था? इंपॉर्टेंट है। प्रूफ का मतलब होता है photographic records on of on site facility, यानी जो जहां से काम कर रहा है फोटो खींच के भेजे। इसके बाद भारतीय सेना ने दोस्तों जम्मू कश्मीर में जज्बा ए तिरंगा रिले मैराथन का आयोजन किया था। फिर एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दोस्तों डल झील पर एक तैरता हुआ एटीएम खोला था। डल झील जम्मू कश्मीर में ही है। इसके बाद जम्मू कश्मीर में महिलाओं के लिए दोस्तों साथ पहल का उद्घाटन किया गया था। किसका? साथ नाम की एक पहल का उद्घाटन किया गया था और मनोज सिन्हा जी ने ही किया था। जम्मू कश्मीर दोस्तों अभी इसलिए भी चर्चे में आया था जब लद्दाख ने अपना राजकीय पशु, राजकीय पक्षी चुना, उस टाइम भी मैंने जम्मू कश्मीर के बारे में बताया था, तो याद रखना आपको। लद्दाख का राजकीय पशु दोस्तों अभी हिम तेंदुआ घोषित किया गया है और राजकीय जो पक्षी है वो है काली गर्दन वाली क्रेन। जम्मू कश्मीर में बात करें तो जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु है कश्मीरी हिरण जिसे कहते हैं हंगुल, कश्मीरी हिरण या जिसे कहते हैं हंगुल, और इसका राजकीय पक्षी है काली गर्दन वाली क्रेन, यानी काली गर्दन वाली क्रेन लद्दाख और जम्मू कश्मीर दोनों का राजकीय पक्षी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाकी बेसिक पॉइंट तो आप जम्मू कश्मीर से जानते ही हो। अगला है, हाल ही में किसे 2021 इंटरनेशनल यंग इको हीरो के रूप में नामित किया गया? तो अभी हाल ही में अयान संकटा को। अयान संकटा दोस्तों एक 12 वर्ष का लड़का है, देखिए इमेज में ये, तो इसे दोस्तों 2021 इंटरनेशनल यंग इको हीरो के रूप में नॉमिनेट किया गया है। ये कौन है? ये दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र के एक 12 वर्षीय पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। इनकी एक परियोजना है, एक प्रोजेक्ट है, पवई झील के संरक्षण और पुनरुद्धार परियोजना, conservation and rehabilitation of Powai lake, यानी ये पर्यावरण कार्यकर्ता हैं और इनको इनके इस काम के लिए, पवई झील के संरक्षण और पुनरुद्धार वाले प्रोजेक्ट के काम के लिए 8 से 14 वर्ष के ग्रुप वाला तीसरा पुरस्कार इनको मिला हुआ है। 8 से 14 वर्ष की उम्र के ग्रुप के लिए जो अवार्ड दिया जाता है वो इनको मिला है, ठीक है, यंग इको हीरो अवार्ड। ये दुनिया भर के 25 विजेताओं में एक हैं, शामिल हैं। द एक्शन फॉर नेचर के द्वारा ये अवार्ड दिया गया है। ओके, अयान संकटा को, इनका नाम आपको याद रखना है। ऑप्शन में एक और नाम आपको दिख रहा है, ग्रेटा थनबर्ग। ये दोस्तों स्वीडिश जलवायु कार्यकर्ता हैं और बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं ये, ठीक है, ग्रेटा थनबर्ग। ये भी एक पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हाल ही में किसे दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ का लोकपाल नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में इंदु मल्होत्रा को, इंदु मल्होत्रा जी को दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ यानी Delhi and district cricket association, जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम लोग डीडीसीए के नाम से जानते हैं, तो डीडीसीए का लोकपाल नियुक्त किया गया है इंदु मल्होत्रा जी को।
इंदु मल्होत्रा जी, ये आपको इमेज में दिख रही हैं। आपको याद होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले तक ये चर्चे में रहा करती थी जब ये जस्टिस हुआ करती थी सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन वहाँ से ये रिटायर हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट की ये पूर्व न्यायाधीश थी, जस्टिस थी, तो वहाँ से रिटायर हो चुकी हैं। अब इन्हें लोकपाल नियुक्त किया गया है। कहाँ का? डीडीसीए का। ठीक है, तो इसकी घोषणा की है डीडीसीए के जो वर्तमान में प्रमुख हैं रोहन जेटली जी, इन्होंने। ठीक है, ध्यान रखिएगा डीडीसीए के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? रोहन जेटली। इनसे पहले कौन थे? रजत शर्मा जी थे। ठीक है, इंडिया टीवी के पत्रकार जो थे। चलिए, फिलहाल यहाँ पर इंदु मल्होत्रा जी से एक और पॉइंट आपको याद रखना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इनको वरिष्ठ अधिवक्ता 2007 में नॉमिनेट किया गया था और ये सुप्रीम कोर्ट की पूर्व न्यायाधीश थी। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीशों की बात आ रही है, अभी नौ नए न्यायाधीशों को शपथ दिलाई गई है। इन नौ नए न्यायाधीशों में तीन तो महिलाएं हैं और इन तीन महिलाओं में एक तो हिमा कोहली जी हैं जो कि आई हैं कहाँ से? तेलंगाना से। एक जस्टिस बीबी नागरत्ना जी हैं। बीबी नागरत्ना दोस्तों 2027 में 2027 में बन जाएंगी first women chief justice of India. Very very most important question, इसको याद रखिएगा। जस्टिस बी वी नागरत्ना 2027 में बन जाएंगी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो की जो कि होंगी पहली महिला। और तीसरी जो महिला है, क्योंकि महिलाओं का नाम इंपॉर्टेंट है, केवल तीन नियुक्त की गई हैं, पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तीसरी है बेला एम त्रिवेदी। ओके, अच्छा, विक्रम नाथ जी गुजरात हाईकोर्ट से गए हुए हैं, वो भी 2027 में ही चीफ जस्टिस बनेंगे, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में अभी न्यायाधीशों की संख्या 33 हो चुकी है और टोटल हो सकती है मैक्सिमम 34। सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर है? दिल्ली में स्थित है। क्लियर। अब लोकपाल आया है, लोकपाल के बारे में समझिए। लोकपाल जिसे हम लोग अम्बुड्समैन भी कहते हैं। लोकपाल पर दोस्तों वैसे तो मैंने आपको पूरा वीडियो दिया हुआ है, आप उसको देख भी सकते हैं। लोकपाल किसी भी पद के, किसी भी सरकारी या किसी भी संस्था के बारे में अगर भ्रष्टाचार की जांच करनी होती है तो वहां पर लोकपाल नियुक्त किए जाते हैं। ओके, तो अगर केंद्र लेवल पर हो रहा है तो लोकपाल नियुक्त किए जाएंगे, अगर राज्य स्तर पर किया जा रहा है तो लोकायुक्त नियुक्त किए जाएंगे। ठीक है, तो भारत में अगर लोकपाल का अध्यक्ष पूछा जाए आपसे वर्तमान में कौन है, वर्तमान में और पहले भी कह दिया जाए तो आप बताएंगे पीसी घोष, पिनाकी चंद्र घोष। और कोशिश आप लोग कीजिएगा लोकपाल MJT Education डाल करके यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा, वो वीडियो देख लीजिएगा। 10-15 मिनट की वीडियो है, लोकपाल सब कुछ समझ में आ जाएगा, साथ ही साथ बहुत सारे एक्स्ट्रा पॉइंट भी आपको मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड किसने जारी किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। ये जो इंडिया का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड होगा उसको पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने लॉन्च करने के लिए एनबीएफसी की भी मदद ली है। ओके, तो ये जो यूरो बॉन्ड है ये सात साल के लिए है। 300 मिलियन बॉन्ड की कीमत 1.841% पर मिनिमम फिक्स की गई है। अब आप सोचोगे ये चीज़ क्या है, यूरो बॉन्ड क्या है, यूरो ग्रीन बॉन्ड क्या है। देखिए समझिएगा, यूरो बॉन्ड जिसे आप शेयर होता है, शेयर का आईपीओ लॉन्च होता है, आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, उसमें क्या होता है कि कोई कंपनी जब लिस्टेड होने वाली होती है तो उसकी पहली बार पब्लिक ऑफरिंग की जाती है, तो वहाँ पर मिनिमम उतना स्टेक जो होता है कुछ परसेंटेज का उतना लेना ही होता है, ठीक है, कुछ परसेंटेज या कुछ शेयर कर दें। हम लोग वहाँ पर पैसा देखते हैं, जैसे कि चौदह से पंद्रह हज़ार का मिनिमम शेयर उसमें लेना पड़ता है रुपए का, ठीक है, चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार। ऐसे ही यहाँ पर जब मिलियन मिनिमम बॉन्ड की कीमत है one point eight four one percent euro. अब इसके तहत क्या होगा, ये बॉन्ड जारी करने पर जो यूरो मार्केट है, जो यूरो जहाँ की करेंसी ना, यूरो एक्चुअली में करेंसी का नाम है, ठीक है, यूरो जहाँ की करेंसी है वहाँ पर भारतीय कोई होंगे, अगर वो कोई स्टेक लेना चाहते हैं, कोई बॉन्ड अपना लेना चाहते हैं, तो वो मिनिमम 1.841% ले सकते हैं अभी, ठीक है, अपना लॉक करा सकते हैं वहाँ पर। तो अभी 1.841% का जो है यूरो बाजार में भारतीय जारीकर्ता द्वारा मिनिमम प्रॉफिट है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन कब आयोजित करने जा रहा है? तो भारत दोस्तों नवंबर महीने में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन ग्लोबल बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस आयोजित करेगा। नवंबर में कब आयोजित करेगा? 19 और 20 नवंबर को ये आयोजित कराया जाएगा। नौ नालंदा महाविहार नालंदा बिहार में ये आयोजित होगा। ओके, इसका आयोजन भारतीय संस्कृत संबद्ध परिषद यानी आईसीसीआर के द्वारा कराया जाएगा। ये भारत पहली बार आयोजित करने जा रहा है, ठीक है, वैश्विक बुद्धा सम्मेलन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में यूएनसीटीएडी ने 2021 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान बताया है? तो इसने अनुमान बताया है दोस्तों 7.2% का। यूएनसीटीएडी ने भारत में भारत की इकोनॉमी कितना कितनी दर से बढ़ेगी इसका अपना नया अनुमान जारी किया है और इसने बताया है कि 7.2% पॉजिटिव होगी यानी बढ़ेगी। यूएनसीटीएडी का फुल फॉर्म होता है United Nation Conference on Trade and Development, ठीक है। अच्छा, इसने अगले वर्ष के लिए भी बताया है, अगले वर्ष के लिए इसका अनुमान है 8.3% अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए। अब जीडीपी आया है, जीडीपी से कुछ रिवीजन करते हैं पिछले दिनों में कौन-कौन सी रेटिंग आई थी। जैसे अभी दोस्तों S and P global rating ने अभी जारी किया गया था, किया था अपना अनुमान 9.5% उसने बताया था। इसके पहले मूडीज़ ने बताया था अपना, मूडीज़ ने 9.6% का अपना नया अनुमान बताया था। उससे भी पहले मूडीज़ से पहले आईएमएफ ने बताया था, आईएमएफ ने 9.5% का अपना अनुमान लगाया था। यानी कि आप देख रहे हो 9.5 से लगभग ज़्यादा में ही है, सभी ने अभी पिछले कुछ दिनों में बताया है हाल फिलहाल में, ठीक है। जीडीपी होता क्या है? जीडीपी यानी कि होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी आपका कितना डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसका ग्रॉस निकाला जाता है, ठीक है। इसको अगर आसान भाषा में आप समझना चाहो तो किसी कोई एक देश की सीमा के भीतर उसके बॉर्डर के अंतर्गत, यानी उस देश भर के अंतर्गत, ये मान लीजिए आपका देश है गोला गोला, इसके अंदर जितनी भी वस्तुओं का, जितनी भी सेवाओं का, जितनी भी चीज़ों का प्रोडक्ट का प्रोडक्शन होता है, वो सभी सभी जीडीपी कहलाते हैं। अब इस जीडीपी में प्रत्येक वर्ष कितनी दर से वृद्धि हो रही है या कितनी दर से वृद्धि आ, कमी हो रही है, इसी को ग्रोथ रेट कहते हैं। तो वृद्धि मतलब ग्रोथ रेट, तो ग्रोथ रेट ही पूछा जाता है और ग्रोथ रेट का ही अनुमान सब बताते हैं। जीडीपी का अनुमान नहीं बताया जाता, जीडीपी तो लाखों करोड़ों में होगा। यहाँ पर ग्रोथ रेट का अनुमान बताया जाता है कि कितने प्रतिशत से वृद्धि हो रही है जीडीपी में, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स में। क्लियर बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चर करने के लिए भारत का पहला संयंत्र किसने चालू किया है? तो अभी हाल ही में टाटा स्टील ने। टाटा स्टील ने दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करने के लिए इंडिया का पहला प्लांट शुरू कर दिया है। टाटा स्टील जानते ही हो आप, टाटा का ही प्रोडक्ट है, टाटा का ही एक सब यूनिट है। तो इसने कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करने के लिए एक संयंत्र बनाया है जमशेदपुर वर्क्स में। इसी की एक फैक्ट्री है जमशेदपुर में, वहाँ पर। ओके, तो इसमें ब्लास्ट फर्नेस गैस को CO2 gas में आ, के रूप में कन्वर्ट करके निकालता है ये जो संयंत्र होगा। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चर संयंत्र है, इसका मतलब है ये वायु से, वायुमंडल से दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड को ये अपनी तरफ कैप्चर करेगा या अवशोषित करेगा या एब्जॉर्ब करेगा। ओके, प्रतिदिन इसकी क्षमता है कि पाँच टन तक का ये CO2 जो है कार्बन डाइऑक्साइड इसको अवशोषित कर सकता है। आपको अगर याद हो, ऐसे ही मिलता जुलता क्वेश्चन अभी आइसलैंड ने से भी आया था। आइसलैंड ने भी एक दुनिया का पहला ऐसा प्लांट बनाया था ओरका नाम से, ओरका नाम से। वो क्या करता है, वो वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेगा और नीचे गड्ढे पर एक चट्टान बना देगा, उसका कार्बन डाइऑक्साइड का चट्टान बना देगा, पहाड़ बना देगा, ठीक है, पर्वत बना देगा। तो ये ओरका नाम का जो है वो आइसलैंड ने बनाया है और टाटा स्टील जो है फिलहाल इसके लिए एक संयंत्र बना रहा है। अच्छा दोस्तों, जैसा कि मैंने कल अनाउंस किया था, Current Affairs की किताब आ चुकी है अपनी। अब ऑफलाइन बुक भी आप लोग पढ़ सकते हो, बहुत दिनों से लोग डिमांड कर रहे थे, तो फाइनली किताब आ चुकी है। फ्लिपकार्ट पर लिस्टेड हो गई है, अमेजन पर अभी थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, कल दिन भर लगे हुए थे उस पर, लेकिन फिलहाल फाइनल हो नहीं पाया है। आज कोशिश रहेगी अमेजन पर भी लाइव हो जाए, फ्लिपकार्ट पर फिलहाल ये लाइव है, आप इसे ले सकते हो। लिमिटेड स्टॉक है क्योंकि पहली बार दोस्तों लॉन्च किया गया है और बहुत तेज़ी से लोगों के ऑर्डर भी आ रहे हैं, लोगों को क्योंकि ऑफलाइन चाहिए ही थी। आपको बता दें कि हमारे जैसे मान लीजिए हंड्रेड परसेंट ऑडियंस है, इन हंड्रेड परसेंट में केवल दस परसेंट ऐसे हैं जो ई बुक लेते थे। नब्बे परसेंट की डिमांड रहती थी कि किताब छपवाई जाए। अब इन दस परसेंट में भी इतने ज़्यादा लोग हो जाया करते थे कि इसका नब्बे परसेंट आप समझ लीजिए इसका नौ गुना कितना ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इस वजह से ये किताब आप लोग ना देखिए, ये लिमिटेड ही है, समझ लीजिए ये बहुत ही जल्द ख़त्म हो सकता है, अभी आप ऑर्डर कर सकते हैं। अच्छा, रही बात अवेलेबिलिटी की, तो अभी ये प्रयागराज और लखनऊ में केवल दो ज़िलों में अवेलेबल कराया गया है। कारण ये है कि मैं चाहता हूँ कि ये सभी राज्यों तक, सभी हमारे स्टूडेंट तक पहुँचे, ना कि अभी वैसे ऑफलाइन मार्केट में।
ऑफलाइन मार्केट में पहुंचने का मतलब यह है कि उसमें ज़रूरी नहीं है कि हमारे स्टूडेंट तक पहुँच जाए कि नहीं। मैं पहली बार इसलिए ही छपाया हूँ सिर्फ आप लोग की डिमांड पर कि हमारे जो ये 10 से ग्यारह हज़ार व्यूअर रोज़ाना देखते हैं, इनके लोगों को इनके लोगों को पहली बार पहुँच जाए। हाँ, अगली बार से और आने वाले टाइम में जब छपवाया जाएगा किताब और बड़ी मात्रा में छपवाया जाएगा, तब फिर सबके पास पहुँचेगा। दूसरी बात प्राइस को लेकर के, तो देखिए प्राइस अभी फिर वही अगेन कि जब कम मात्रा में किताबें छपवाई जाती हैं तो फिर उसमें कागज़ वगैरह का सब कुछ लेकर के दाम ज़्यादा बढ़ जाता है, इस वजह से ये दाम ज़्यादा है। मैं हमेशा आप ही लोग के लिए सोचता हूँ, अगली बार जब ज़्यादा मात्रा में छपवाई जाएगी तो दाम बिल्कुल कम किया जाएगा। और यकीन मानिए ये दाम भी जो भी है, आप अगर पाएंगे बुक, आप पढ़ेंगे, वैल्यू फॉर मनी लगेगा। इसका कंटेंट इस प्रकार से तैयार किया गया है कि आप में आपको हंड्रेड परसेंट कवरेज मिलेगा। इसमें मैंने पे, पेजेस कम नहीं करवाए, यही कारण है कि ये थोड़ा सा कॉस्टली हो गई बुक। अगर पेज कम करवा दिए होते तो बात यही थी कि हम यहाँ हंड्रेड परसेंट का दावा नहीं कर सकते थे, ठीक है, क्योंकि हो सकता था उस पेज में से अगर दस पेज या बीस पेज भी कम करवा दिए, मान लीजिए उसमें से क्वेश्चन पूछ लिया जाता तो फिर प्रॉब्लम हो जाती, स्टूडेंट का भरोसा टूट जाता। MJT Current Affairs मतलब complete current affair, complete package of current affair, आपको कहीं भी किसी और जगह से पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, ये हमारी कोशिश रहती है। तो आप इसे अभी ऑर्डर कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कोई प्रॉब्लम आती है आप व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। अगली बार से जब बड़ी मात्रा में छपा जाएगा तो सभी राज्यों में, सभी ज़िलों में, सब जगह पहुंचाया जाएगा, ठीक है। तो अभी सिर्फ और सिर्फ ये हमारे स्टूडेंट के लिए है, सिर्फ और सिर्फ जो हमारे व्यूअर हैं उनके लिए है, तो इसीलिए उनको फ्लिपकार्ट वगैरह पर आसानी से उन तक पहुंच जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में तीन दिवसीय भारतीय सेना प्रमुख का सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो ये सम्मेलन दोस्तों दिल्ली में शुरू हुआ है। तीन दिवसीय ये सम्मेलन है, भारतीय सेना प्रमुखों का ये सम्मेलन है और ये दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। अच्छा, एक इसमें इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि इसमें नेपाल के भी सेना प्रमुखों को इनवाइट किया गया है, कुछ जो पूर्व सेना प्रमुख हैं उनको इनवाइट किया गया है। ओके, तो अच्छा, उसमें ऐसे भी हैं जो नेपाल के सेना प्रमुख रहे हैं और भारत के भी सेना प्रमुख रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे ये कैसे हो सकता है कि भारत के भी सेना प्रमुख थे और नेपाल में भी जाके सेना प्रमुख थे। तो देखिए ये होता है, भारत और नेपाल के बीच में ये होता रहता है। अभी भारत में जो सेना प्रमुखों को सम्मान दिया जाता है, जो पदवी दी जाती है, वो नेपाल में भी दी जाती है। कभी-कभी भारत के सेना प्रमुख को नेपाल में जाकर के वहाँ के सेना प्रमुख की पदवी दे दी जाती है, सम्मानित किया जाता है, ठीक है। तो क्योंकि भारत और नेपाल के बीच में रोटी बेटी का संबंध है तो फिर ये चलता रहता है सेना प्रमुख के बीच में, ठीक है। तो इस वजह से कुछ ऐसे भारतीय सेना प्रमुख भी रहे जो बाद में जाकर के नेपाल के भी सेना प्रमुख बने। ओके, तो उनको भी इन्वाइट किया जाएगा इसमें। आठवां इस बार का संस्करण होगा, नई दिल्ली में आयोजित होगा, सोलह से अठारह सितंबर तक आयोजित होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कहाँ के प्रसिद्ध लेखक अजीज हजनी का निधन हो गया? तो अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के दोस्तों बहुत ही फेमस राइटर अजीज हजनी जी का निधन हो गया है।
ये देखिए इमेज में ये थे अजीज़ हजनी जी, इनका भी निधन हो चुका है और ये जम्मू और Kashmir Akademi of art culture and languages के पूर्व सचिव भी रहे थे, पूर्व सेक्रेटरी भी थे। तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। अच्छा, इन्होंने इन्होंने बीस से ज़्यादा पुस्तकें लिखी हुई हैं जो कविता और आलोचना पर है, कश्मीरी भाषा में है। इन्होंने कश्मीरी भाषा में आने खाने के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी जीता था 2016 में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बन सकता है। साहित्य अकादमी पुरस्कार आप जानते ही हो, बड़ा पुरस्कार है, ठीक है। तो फिलहाल अजीज़ हजीनी जी का निधन हो गया है जो कि कश्मीरी लेखक थे। क्लियर? तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आज से हर एक वीडियोस फिर से कंटिन्यू हो जाएंगी, डेली जी के टेस्ट भी कंटिन्यू हो जाएगा। एक्चुअली मैं कल जाना पड़ गया प्रयागराज, दिन दिन भर में जाना था और वापस तुरंत वापस आना था। बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही थी, मौसम आप जान ही रहे हो यूपी में कैसा चल रहा है, हाई अलर्ट पर है, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा लेट हो गया, ठीक है। और कल की क्लास भी नहीं आ पाई, लेकिन अब से कंटिन्यू होगी फिर से, ठीक है। बुक आ चुकी है, अब बुक आप ऑर्डर कर सकते हैं। एप्लीकेशन पर इसकी क्विज, वीडियो की पीडीएफ फाइल सब कुछ आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे में बात करें, प्रशांत महासागर का चौराहा किस द्वीप को कहा जाता है, इसको आपको बताना है। राज तरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है? काला महोत्सव चावल कहाँ मनाया गया? यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, आप आंसर कर सकते हो, डिटेल में भी लिख सकते हो। वीडियो में फिलहाल इतना ही रखते हैं दोस्तों। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।